यह गाई जो यह आगे बस वाला जा रहा भाई सो गाईज कुछ दिख रहा आपको इसक्रीम पे अपनी कालू का एवरेश वाई 17.1 का एवरेश आ रहा भाई लूट टू मोधी सरका बहुत बाई अच्छी अच्छी चीज़ है भाई कि नाइट ड्राइविंग आप कर रहे हो आप सेफ हो दोड़ा इस देखो इस रोड़ पे वाई सीक्योरिटी बहुत बढ़ गई बहुत जादा पहला लॉंग ट्रिप है अपना 800 किलोमीटर का कैसे आप सभी तो भाई ऐसे देख के बाई चौक मत जाओगी एक ही ड्रेस में कितने व्लॉग तो सेड़न प्लान बना है घर जाने का और भाई फटा फट से एकदम मस्तियार हो गए बैग बैग अपना सब पैक है इदर देखो सब पैक हो चुका है तो भाई अभी रात के कितने बज़ रहे हो गया रहे हैं साड़े दस हो रहे हैं तो अभी बस गाड़ी बाड़ी निकालते हैं वहां से बैग गाउं जा रहे हैं और गाउं जा रहे हैं तो समझ जाओ कि तावड तोड़ व्लॉग आने वाला है तगड़ी वाली ओफ रोडिंग सब कुछ मिलेगा तो इसके लिए आपको बाई चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर दबाना पड़ेगा तो कर लो फटा मस्त बैट गए कालू के अंदर और टाइम आप देख लो टाइम हो रहा है ग्यारे बचके 20 मिनट गाड़ी अपनी चली है छी आसी सो उन्तालिस किलो मेटर तो अब देखते हैं थोड़ा सा पहले कालू को खाना खिलवा देते जिससे रास्ते में कोई दिक्कत ना हो फुल पहला लॉंग ट्रिप है अपना 800 किलो मेटर का तो मस्त अपना मस्ती में जाएंगे बाई कोई जल्दिवाजी नहीं आराम से 70-80 चलाओंगा इससे जादा मुझे चलाना ही नहीं है गाड़ी मज़े मज़ेस जाएंगे अबरेज भी आएगी गाड़ी की तो चलो देखते ह पहला लॉंग ट्रिप अकेले करके कैसा रहता है ना चलो वहीं चलो फिर चलते हैं संकर भगवान की जय तो गाइज अपने कालू का आटो कट तक भरवा दे रहा हूं जिससे भाई मस्त निकल जाएंगे अराम से आगे चलके देख लेंगे थोड़ा बहुत कम पड़ेगा तो दलवा लेंगे आटो कट तक दलवा रहे वड़ियां से तो सही भाई फटा फट तेल दलवाते हैं फिर आके में रोड़ पर मिलता हूं अपने गाड़ी में तेल आया है 292 रुपए का 26 लीटर कुछ 255 लीटर क्योंकि दिन में मैं 2100 का दलवा दिया था तो अभी मस्त तो कट तक अपनी गाड़ी फुल हो गई है और आई होप इसमें लखनो तक तो निकल जाएगे जो कि हमारा गाओं है भाईया गाओं का इस बार गाईज बेजोड व्लॉग आएगा ताबड तोड तो एकड़म रेडी रहना भाई मस्त वाला ठीक है जबड़ दस्त वाला तो फस इसलिए जाई रहा हो चलो भाईया इंजॉआये करो कालू मस्त चलना यार पूरा बादले क्या है पूरा गोल हो जाते हैं मजेदार आता है सब्सक्राइब है तो यह अपना कालू मस्त चलना यार बेजोड चलता वाई कालू अपना नोड आउट मजा जाता है एक दम मस्त निकल दिये हैं अभी तो भाई यमना एक्सप्रेस वे नहीं पहुंचे चलना है वाले पहुंचके हैं बस पहुंची गए यहां से बस सब्सक्राइब है अपना पहला लॉंग ट्रिप है गाईज मतलब सोलो इतरह से सब्सक्राइब और इसके बाद पता है एक अपना एक इक्सप्रियंस आजाएगा वाई इसके बाद मस्त गाड़ी चलाओंगा कहीं भी लेकर चला जाओंगो कोई टेंसर नहीं ठीक है चलते ह सब्सक्राइब है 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 थाए गाईज देखो अपने कालू का लाइट का थुरो देखो लाइब ग्याव यह दिखाना जरूरी था मोडिफिकेशन हर कोई कराता है यह लाइट देखो आप उसके बाद बताना कैसा मोडिकेसर है लाइट का लाइट का थृग और टोटली अजूम का प्रोजक तो हाइवे के लिए पर्फेक्ट लाइटिंग है सिटी में आप ऐसी लाइट का यूज ना करें मैं हाइवे पर हूँ साइड में पेड़ भी है इसलिए उधर से आने वाली गारी को कोई प्रॉब्लम नहीं है महाई भी इंप चलगा हूँ ठीक है मस्क देखो थो देखो आप पहला टोल और चलते हैं फटा-फट से फास्ट लेना है नहीं निकल ले हैं अपना यह पहला टोल आ गया है चलते हैं यह टोल के अंदर मस्क अभी तक का एक्सपीरियंस गाइज एकदम बेस्ट फर्स्ट लॉंग ट्रिप इससे पहले मैंने ताड़केश्वर तो किया ही है ताड़केश्वर वाला ताड़केश्वर महादे ओ तो कोई दिक्कत नहीं हुआ था ठीक है तो अपना मस्क चलना है भईया कोई कर देख लिए वाँ पर नाव बारे सही हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है इस बार जो अपना साउंड जो है सही सेटिंग हुई ना वाई जवड़ दस्त वजरा यार मजा आ रहा है और भाई कालू का जो पर्फॉर्मेंस है यार नेक्स्ट लेवल और आज एक और चीज पता लगी गाई प्लस और माइनस का बटन होता है उसमें क्या करना होता है इक प्लस वाला बटन है माइनस वाला तो प्लस वाला करोगे तो क्या होगा आपका अब आपके उपर टीपेंड करता है ठीक है तो यह चीज बहुत सही है वाई इस गाड़ी में जबडस लगा वाई और इनकेस आपको मालो 75 पर शेट करना है मतलब जो से भी और कम जबना मालो असी से तो माइनस दबा दो माइनस माइनस करके फिर उस पर सट कर दो तो बहुत सही बाई बहुत सही तो अभी क्रूज कंट्रोल लगाया हूँ गाड़ी सॉरी गाइस क्रूज कंट्रोल लगा के गाड़ी चली 78 की स्पीड में ठीक है 78 लगाया हूँ और एवरेज मैंने पहुंचा दिया अभी इसका पंद्र है अभी अभी देखते जाओ 16 पहुं दिल दिवाना कहता है के प्यार कर अचार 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 इस रोड पर वाई सिक्यूरिटी बहुत वड़ गहीं बहुत जादा क्योंकि यहां पर बहुत सारे गांड़ हो चुके पहले यमनाज कर दो दूब सब्सक्राइब लूट पार्ट के तो तब से वाई सिक्यूरिटी बहुत हाई है मैं तो अभी देख रहा हूं आज वाई लास्ट टाइम मैंने नहीं देखा था बट अभी जब से हम चले हैं वहां दिल्ली से भाई बीच में लगबग 6 जगह पुलिस दिखी है बीच- सब्सक्राइब अच्छा लगा वाई जैवड़ दस्त तो गाड़ी मैं कुरूज कंट्रोल मतलब लगा लगा के 75 ऐसे ही चला रहा हूं अराम-अराम से और गाड़ी का जो अपने गालू का जो एवरेज आ रहा वाई एवरेज आ रहा फिफ्टीन पॉइंट नाइन अल्मोस्ट 16 का अवरेज आप मान के चलो हाईवे पे जब आपनी थार 4x4 आटोमेटिक डीजल ठीक है डीजल की बात कर रहा हूं मैं और इसकी अवरेज अराम से आपको 16 15-16 के बीच में आएगी अगर आप 70-80 के बीच में चला दो वाई 70-80 कम नहीं होता थार के लिए हव अब यहां से 32 किलोमेटर है अभी आगरा पहुंच जाएंगे सही है ना आप बताना अवरेज कैसा निकल ला अपनी गाड़ी का लो है आगे अपना तीसरा टोल ठीक है और आगरा भी यहां से दिखा रहा है 23 किलोमेटर मतलब आगरा जहां से हम लखनों वाले एक्सप्रेस अराम अराम से आ रहा हूं भाई कोई मुझे जल्दवाजी नहीं है कुछ नहीं है एक दम तसल्ली से गाड़ी चला रहा हूं तो गाइस फाइनली यह देखो आगरा अलिकास प्रादीकरण आपका हार्दिक स्वागत करता है तो अपना भाई खतम हो चुका है आग यह करने वाले हैं लखनव आगरा लखनव एक्सप्रेस में ठीक है तो हमने आगरा तक का डिस्टेंस कवर किया है पूरे एक्जेक्ट तीन घंटे में और बड़े अराम अराम से 75 85 गाड़ी चलाया हूं एवरेज निकल कहा है आगाड़ी का सोले का तो भाई ओवराल एक्स्प पिएंगे या पिएंगे नहीं पिएंगे वह डिपेंड करता है आगे और उसके बाद हम सीधा निकल जाएंगे कि अपने एक्सप्रेस में पे लेट सी लाफ्स टाइम हम यहीं लेफ्ट में कही गाड़ी रोके थे तो देख रहें रोक के थोड़ा सा अगर मूड हुआ पोड़ा दीचाय प्टन से लिकलते से लाला पिए के लिए लाएंगे बड़ी गाड़ी लेने का अगया एक आप आप अगया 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 निकल दिये हैं लखनाव के लिए अगरा टु लखनाव त्री टॉन्टी सेवन किलो मेटर अब देखो यहाँ से कितना टाइम लगता है तो हम आगरा वाले इस टोल से निकले हैं दो बावन पे ठीक है चलते हैं जो यह आगे बस वाला जा रहा भाई बहुत अच्छी ड्राइविंग कर रहा बंदा मेरी गाड़ी अभी देखो 77 के स्पीड में चल रही 77 और यह मेरे क्याल से 80 चल रहा है बहुत मुझा रहा है इसके साथ चलने में एक बराबर गाड़ी चला रहा बंदा बीच कोई बस वाला नाइट में आएसी ड्राइविंग कर रहा ना भी लगजरी बस है बहुत अच्छा ड्राइविंग कर रहा है दिल खुश हो गया बहुत सही अच्छा लगा मैंने का चलो आपको भी दिखा दे बाई कि बस वाले रैश ड्राइविंग भी नहीं करते हैं सारे आप देख लो आपके सामने कितना बढ़िया चला रहा बंदा बढ़िया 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 अब मैं इसी के पीछे लगा लिया हूं वाई 40-50 बंदे बस में बैटे रहे हैं इसका मजाल जो छेड़े दिलेर को हैं कुछ भी बहुत है चलो इंजॉय करो कि अबरेज देखो 16.4 का अबरेज निकाल ला हूं और बताओ यार ना इंजन पे जर्ब जायागा ना कहीं जायागा बाई कालू अपना मस्त चल रहा है यार बाई दिल खुस हो यार गाड़ी बहुत सही है यार मजा आ गया जवर्दस तो लो भाई कि आगया लखनव आगरा एक्सप्रेस वे का पहला टोल प्लाजा पटाफट से वह यार टोल कटवाते हैं यहां कटवाते क्या मतलब वो तो आटोमेटिक कटी जाएगा ठीक है तो चलो वाई इसी बस के पीशे हमने भी लगा लिया गाड़ी अगर बस्ति कुछ दिख़ाएगा इस्क्रीन पर अपनी गालू का एवरेश वाई 17.1 का एवरेश आ रहा वाई जवर्दस्त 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 बताओं क्या चाहिए 17.1 का एवरेश समझ रहो थार 4x4 आटोमेटिक डीजल वाई अच्छे से चलाओ गाड़ी एवरेश सब निकल जाता है मैं भाई 17.80,70,80 इसी के वीच हूँ मैं स्टेवरे जा रहा हूँ कोई दिक्कत ने भाई आराम से गाड़ी कंट्रोल हो रही है मज़े इसे अपना चला रहा हूँ देख लो क्या दिक्कत भाई अच्छा रोड़ बना के दिया सरकार ने उसके थोड़े न्ज्वाह करो गया और उसके हाई स्पीड आप करोगे तो क्या फायदा भाई तो मस्त भाई मजा रहा है और अभी हम लखड़ों से कुछ दूट दूर है कभी 200 किलोमेटर के ने रवाउंट होका सबादो सो है अभी 200 हाँ 207 किलोमेटर मालो वही 210 पंद्र है कोई ने चल रहे हैं इंज्वाय क हम यह जामेस साइड में यहां रुके थे थोड़ा सा मैंने कहा वीडियो अप्लोड कर दूं कर रहा हूं दो आज 9 नौदीन से और सीधा गाड़ी लगाते हैं लखनौ ठीक है शेलो भाई बोलो संकर भगवान की जय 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 क्यों है पांच पांच बजना और मौसम देखो यार बाहर मेरे लेफ्ट साइड में देखो इदर से धूप सूरे भगवान निकलेंगे और यह देखो ऐसे रेड बतल लालिमा होत पर अपना कालू मास्त भाई क्रूश कंट्रोल पर इक्यासी की स्पीड में चलना मज़े से 5 बच गए और यहां से लखनौ आई तिंक 200 किलोमेटर 180 किलोमेटर और 117 दिखा रहा तो 180 मालो और फिर लखनौ से 232 किलोमेटर अपना घर है तो यहां पर टाइम दिखा तो रहा चलो है कि अचलते है